बॉलीवुड इंडस्ट्री में जहां एक तरफ saif ali khan की हाल ही में रिलीज हुई फिल्म लाल कप्तान के फ्लॉप होने को लेकर खबरों ने खान परिवार, जी हां saif ali khan के नवाब परिवार को परेशान कर दिया, तो दूसरी ही तरफ इसी साल रिलीज हुई मार्च के महीने की फिल्म बदला को लेकर अगर बात की जाए तो सैफ की एक्स वाइफ अमृता को भी इसी परेशानी का सामना करना पड़ा था। लंबे समय बाद बहुत ही ज्यादा हिम्मत जताकर amrita singh ने बदला फिल्म में कमबैक किया। मजबूरी थी उनकी या फिर मर्जी, ये कहना मुश्किल है, क्योंकि अमिताभ बच्चन के साथ 80 के दशक में रोमांस कर चुकी amrita singh बदला फिल्म में एक मां की भूमिका में नजर आई। कभी एक टॉप मोस्ट लीड एक्ट्रेस के तौर पर एक्टर्स की फेवरेट होने वाली अमृता आज मां की भूमिका में नजर आती हैं, वो भी तब जब उनकी ही सौतन यानी कि सैफ की पत्नी करीना जो है बॉलीवुड में लीड एक्ट्रेस के तौर पर रूल कर रही हैं। जहां करीना रूल कर रही हैं बॉलीवुड में ग्लैमर का तड़का लगा के, तो दूसरी ही तरफ अमृता जो है ग्लैमर से बिल्कुल हटकर डी ग्लैमरस लुक में नजर आने को लेकर हमेशा चर्चा में रही है। बदला फिल्म में भी उनका डी ग्लैमरस लुक काफी चर्चा में रहा। जी हाँ, amrita singh उसमें काफी ज्यादा बिगड़े हाल में नजर आई थी और रियल लाइफ में भी उनकी जिंदगी कुछ ऐसे ही हुई जब saif ali khan से उनका तलाक हुआ। पिछले 15 सालों में अमृता कितनी बदल चुकी हैं शायद ही आपको मालूम हो, जिससे जुड़ा हुआ है उनकी शादी का सच, शादी के वक्त लिया गया फैसला, saif ali khan के साथ उनके बिगड़े हुए रिश्ते का सच। तो ये सारी बातें हम करने वाले हैं हमारे इस प्रोग्राम में। स्वागत कर लेते हैं आप सभी का। दोस्तों, मैं आपकी होस्ट Tripty. आज अमृता और सैफ के रिश्ते, अमृता के लिए सैफ के दिल में वो जगह जो कभी थी उससे रूबरू कराऊंगी, बताऊंगी आपको। लास्ट टाइम इन दोनों ने साथ में शिरकत किया था सारा अली खान के ग्रेजुएशन सेरेमनी में, जिसके बाद ये कभी भी एक दूसरे के सामने नहीं आए। अमृता का रूप बदलता चला गया। ग्लैमरस और खूबसूरत दिखने वाली अमृता आज बिल्कुल सिंपल आम महिला की तरह दिखाई देती हैं, क्योंकि उन्हें ऐसा ही रहना पसंद है। आइए देखते हैं दूसरी पहली स्पेशल रिपोर्ट।
जी हाँ, हम बात कर रहे हैं इस खास रिपोर्ट में बॉलीवुड एक्ट्रेस amrita singh के बारे में। अपने ज़माने की सबसे मशहूर एक्ट्रेस amrita singh आज किस दशा में है, कुछ लोग तो ये जानते भी नहीं और कुछ जानना चाहते भी नहीं। अपनी बेटी सारा अली खान की करियर को लेकर खुश रहने वाली सारा अली खान की मॉम अमृता अपने ज़माने की टॉप मोस्ट एक्ट्रेस रह चुकी हैं, ये तो आपको मालूम ही होगा।
80 के दशक में एक से बढ़कर एक फिल्में करने वाली amrita singh जब सनी देओल के साथ हुआ करती थी तो सनी देओल और amrita singh के बीच नजदीकियों ने saif ali khan को काफी परेशान किया था और अपने से 9 साल बड़ी अमृता को दिल देकर सैफ ने 2 दिन के अंदर ही उन्हें शादी के लिए मना लिया था। लेकिन यहाँ पर amrita singh से एक भूल हो गई। 9 साल छोटे सैफ के साथ उन्होंने परिवार वालों के खिलाफ जाकर शादी करने का तो फैसला ले लिया। गुपचुप शादी रचाकर अमृता सैफ का प्यार बटोरने में तो कामयाब हुई, लेकिन शादीशुदा रिश्ते को लंबे समय तक नहीं चला पाई अमृता। शादी के 10 साल बाद ही अमृता और सैफ के बीच नोकझोंक शुरू हो गई थी, जिसके बाद धीरे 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 सैफ और अमृता एक दूसरे से और दूर होते चले गए और फिर साल 1991 में हुई इनकी शादी का अंत साल 2004 में हुआ। शादी का रिश्ता खत्म हुआ, तलाक का मुहर इनके रिश्ते पर लग गया। नवाब परिवार की एक्स बहू के रूप में जिस आज amrita singh को जाना जाता है, वो अमृता आज नवाबी शौक नहीं रखती। कभी नवाब परिवार में सैफ की बेगम बनकर कदम रखने वाली अमृता आज सैफ की ऐसी एक्स वाइफ कहलाती हैं जिन्हें ना तो सजने संवरने का शौक है और ना ही खूबसूरत ग्लैमरस दिखने का शौक। सिंपल आम लोगों की तरह सिंपल ड्रेसेस में कुर्ता और सिंपल पजामे में नजर आने वाली अमृता सलून तो जाती है, लेकिन इसलिए क्योंकि उनके चेहरे की बिगड़ी हुई दशा किसी को दिखाई न दे। कभी हमेशा घंटों घंटों तक मेकअप में रहने वाली अमृता का चेहरा आज काफी ज्यादा बदल गया है। आपको बताना चाहेंगे, कभी amrita singh बिना मेकअप भी बहुत खूबसूरत दिखती थी। इसका खुलासा खुद saif ali khan ने एक इंटरव्यू में किया था। सैफ से 12 साल बड़ी amrita singh के बारे में बताना चाहेंगे, कुछ लोगों का कहना था कि वो 9 साल बड़ी थी सैफ से, तो कुछ लोगों का ये कहना है कि सैफ से अमृता 12 साल बड़ी थी। ऐसे में amrita singh को 12 साल बड़ी होने के बावजूद सैफ ने काफी प्यार दिया था, क्योंकि अमृता 80 के दशक में बहुत खूबसूरत थी, बहुत जवां थी और उनके चेहरे की चमक ने सैफ का दिल जीत लिया था। बिना मेकअप भी सैफ ने amrita singh को देखा था तो उनके दीवाने हो गए थे। लेकिन हमेशा फिल्मी सेट पर भारी भरकम मेकअप करने की वजह से, केमिकल्स के इस्तेमाल की वजह से, rough and tough makeup cosmetics की वजह से, मेकअप सामान की वजह से अमृता के चेहरे को धीरे धीरे बदलता देखा गया। यही कारण है कि आज 60 की उम्र को पार करने के बाद amrita singh अपने चेहरे पर आए बुढ़ापे का रूप नहीं छुपा पाती है।
गौर करने वाली बात यह है कि साल 2004 में जब सैफ से अमृता का तलाक हुआ, उसके बाद अमृता ने सजना संवरना भी छोड़ दिया। कभी दुल्हन की तरह सजकर संवर कर रहने वाली अमृता ने saif ali khan के साथ हुए तलाक के बाद पूरी तरह से सिंपल जिंदगी जीने का फैसला लिया था। करोड़ों की मालकिन तो सैफ की पत्नी अमृता तब भी थी और आज भी उनके पास करोड़ों की जायदाद है, लेकिन जब saif ali khan ने ही amrita singh के साथ रिश्ते खत्म कर दिए तो saif ali khan के लिए सजने वाली अमृता ने सजना संवरना भी छोड़ दिया। कुछ इसी तरह से उनकी जिंदगी बदल गई और आज सिंपल रहने वाली अमृता सिंपल रहने की वजह से मीडिया के कैमरे और लाइमलाइट से दूर रहती है, जिन्हें ना तो हैवी मेकअप में देखा जाता है और ना ही मीडिया के सामने हैवी भारी भरकम ड्रेसेस में बॉलीवुड के पार्टीज एवं फंक्शंस में जहां अपने बच्चों को भेजती है अमृता लाइमलाइट में पोज देने के लिए, मीडिया के सामने खुश दिखने के लिए।
जी हाँ, ये था हमारा स्पेशल प्रोग्राम amrita singh की बदली हुई जिंदगी को लेकर। आगे की रिपोर्ट में हम जानेंगे amrita singh को लेकर saif ali khan ने कैसे अपने रिश्ते को मेंटेन किया था। तलाक के बाद amrita singh को saif ali khan ने एक लेटर में लिखकर करीना के साथ अपनी शादी की जानकारी दी और amrita singh ने अपने दिल पर पत्थर रखकर, अपने दिल पर saif ali khan के प्यार को दबाकर सैफ को जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए शुभकामनाएं दी थी। saif ali khan के लिए गए फैसले पर सैफ को उनकी एक्स पत्नी अमृता का सपोर्ट मिला था। अपने बिगड़े हुए हाल को भी बयान नहीं किया amrita singh ने। सैफ का सहारा नहीं लिया अमृता ने। तलाक के बाद अकेले ही अपनी जिंदगी गुजारती रही। कलयुग से लेकर टू स्टेट्स और बदला जैसे फिल्मों में सपोर्टिव रोल करते हुए amrita singh ने तारीफें तो लूटी, लेकिन रियल में उनकी जिंदगी में जो बॉलीवुड में अहम किरदार हुआ करता था बतौर लीड एक्ट्रेस, उसकी कुर्बानी सिर्फ और सिर्फ सैफ के साथ शादी के बाद नवाबी जिंदगी के लिए अमृता ने दी थी। दूसरी रिपोर्ट में जानिए amrita singh का ये और बड़ा सच।
गौर करने वाली बात यह है कि एक बार इंटरव्यू में saif ali khan ने amrita singh की काफी तारीफ की थी। कभी बहुत खूबसूरत दिखने वाली amrita singh को लेकर सैफ ने बताया था कि saif ali khan को अमृता ने इग्नोर कर दिया था सनी देओल के साथ जब फिल्मी सेट पर वो पहुंचती थी। चैट शो में saif ali khan ने जानकारी दी थी amrita singh के विदाउट मेकअप लुक को लेकर कि वो कितने हैरान हो गए थे अमृता की खूबसूरती देखकर, कुदरती खूबसूरती को देखकर वो उनके दीवाने हो गए थे। आपको शायद मालूम ना हो, लेकिन amrita singh और saif ali khan 2 दिन तक साथ रहे थे। शादी से पहले 2 दिन तक उन्होंने एक साथ एक ही घर में रहने का फैसला लिया था। सैफ अमृता के जब दीवाने हुए थे तो amrita singh के घर पर saif ali khan 2 दिन तक उनके साथ रहे।
पहली डेट में ही अमृता के दीवाने सैफ ने उनसे प्यार का इजहार किया था। अमृता के घर पर 2 दिन रुकने के साथ amrita singh ने saif ali khan के साथ सीक्रेट वेडिंग का फैसला ले लिया था। 2 दिन के अंदर ही शादी का फैसला दोनों डर कर ले चुके थे। सैफ को डर था कि उम्र के फासले के कारण उनके घर वाले सैफ से शादी अमृता की नहीं होने देंगे। यही डर saif ali khan की पत्नी amrita singh को भी परेशान कर रहा था। amrita singh को लेटर लिखकर saif ali khan ने करीना के साथ शादी के बारे में जानकारी दी थी। जी हाँ, amrita singh को उन्होंने बताया था तो करीना कपूर और सैफ की शादी हुई थी तो अमृता ने उन्हें शुभकामनाएं दी थी। सैफ ने लेटर भेजने को लेकर करीना कपूर खान को भी इसकी जानकारी दी थी। सुनकर यकीनन आप हैरान होंगे, लेकिन अमृता ने हमेशा सैफ की खुशियों की परवाह। कुछ दिनों पहले saif ali khan की फिल्म लाल कप्तान रिलीज हुई है, जिसमें वो नागा साधु के किरदार में नजर आए। सैफ की ये फिल्म सुपर डुपर हिट नहीं हुई। सैफ की ये फिल्म पूरी तरह से फ्लॉप रही। वहीं वेब सीरीज सेक्रेड गेम से सरताज सिंह के किरदार से लोगों का दिल जीतने वाले सैफ इस साल सीजन 2 में खास धमाल नहीं कर पाए, जिसके कारण चर्चा फिल्म को लेकर यही हो रही है कि फिल्म में उनका खास अंदाज लोगों को पसंद नहीं आया। saif ali khan की पत्नी अमृता की बात करें तो इस साल फिल्म बदला में वो नजर आई थी। बदला फिल्म में एक मां की भूमिका में उन्हें काफी ज्यादा सराहा गया, लेकिन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर खास धमाल नहीं कर पाई थी। 9 मार्च की तारीख को ये फिल्म रिलीज हुई, जिसमें अमृता को देखा गया सिंपल और उस फिल्म में हुए उनके लुक को देखकर हर कोई हैरान रह गया। दरअसल amrita singh उस फिल्म में मां की भूमिका में नजर आई, क्योंकि बढ़ती उम्र का साफ साफ रूप उनके चेहरे पर नजर आ रहा था।
जी हाँ, ये था सच amrita singh की जिंदगी का। बदलते वक्त के साथ ना सिर्फ amrita singh की जिंदगी बदली, बदलते वक्त के साथ amrita singh का चेहरा बदला, amrita singh की जिंदगी में रंग बदले सैफ के साथ रिश्ते के। amrita singh की फिल्मी स्टोरी जो थी रियल लाइफ में बिल्कुल अलग हटकर निकली। अधूरे प्यार की अधूरी कहानी सिर्फ और सिर्फ किताबों के पन्नों की तरह लोगों के बीच सामने आई। असल में सैफ अमृता के बीच आखिर क्यों लड़ाई झगड़े शुरू हुए थे, इसका राज अब तक राज बना हुआ है। वक्त हो गया है दोस्तों यही इजाजत लेने का। लौटेंगे जल्द ऐसे ही सेलिब्रिटीज की रियल लाइफ और ऑन स्क्रीन लाइफ से लेकर रील और रियल लाइफ से लेकर फिल्मी दुनिया से जुड़ी तमाम ऐसे ही अपडेट आपके बीच लाने के लिए। तब तक के लिए देखते रहें फिल्मों की हर खबर हमारे चैनल के साथ। नमस्कार।